दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में, जहां पे हम देखिएगा आपको बताते हैं कि कल मार्केट कैसे बिहेव करेगा और आपको क्या करना है। तो देखिएगा सेल ऑन राइस की स्ट्रैटेजी शुरुआत से बताई थी और आपको आज दोनों तरफ के ट्रेड बने और सबसे बेहतरीन देखिएगा मूवमेंट तब था जब इकतालीस हजार का लेवल टूटा और ये टाइम प्रेडिक्शन कहीं देखने को मिलेगा बारह बजे। बारह बजे आपको बताया गया कि बारह बीस से एक बजे के बीच में आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। अब आप देखिए ये आपका इकतालीस हजार का लेवल जस्ट टूटा है और उसके बाद ये फिर गेन नहीं हो पाया। यहां से 300-400 पॉइंट तक की आपको गिरावट देखने को मिली, ये प्रॉफिट देखने को मिला। ये टाइम प्रेडिक्शन मिस नहीं करना चाहते हैं कल तो ज्वाइन कर लीजिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और कल की स्ट्रैटेजी बहुत अच्छे पॉइंट्स मैं आपको क्लियर करूंगा, जिसके बेसिस पे आपको 10 बजे से पहले ही ट्रेड कर लेना है, 10 से 11 के बीच में। और अगर आप देखेंगे वहां पे ही आपको प्रॉफिट हो जाएगा। और फिर लगातार ट्रेडिंग मत करिए, क्योंकि अगर आप लगातार ट्रेडिंग करते रहोगे तो कभी भी आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाओगे, ओवर ट्रेडिंग करते रहोगे। लाइक अगर हजार रुपए कमा लिए तो इसका मतलब नहीं है कि हम लगातार आप हजार रुपए हजार रुपए के चक्कर में पूरा दिन ट्रेड करो और फिर 2000 के लॉस में क्लोज करो। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक अच्छा पीक बना लिया है डॉलर इंडेक्स ने, और मुझे ये लगता है कि डॉलर इंडेक्स में अब थोड़ा सा नरमी आते हुए देखने को मिलेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ऐसे सेंटीमेंट बन रहे हैं जो हमारे डोमेस्टिक सेंटीमेंट को पॉजिटिव कर रहे हैं। और जब डोमेस्टिक सेंटीमेंट पॉजिटिव होते हैं तो आपको पता है डॉलर में थोड़ी नरमी देखने को मिलती है। तो वही चीज़ है, आपको फोकस करनी है। काफ़ी अच्छा पीक बना लिया है, 104 के लेवल पे इनका रिजेक्शन है। एक सौ चार, एक सौ चार बीस का अगर लेवल देखने को मिलता है तो मार्केट कहीं पे भी खुले, लाइक मार्केट आपका कहीं भी खुले, जैसे ही डॉलर में थोड़ी सी भी नरमी आती है मार्केट बाउंस बैक कर देगा, क्योंकि मार्केट ओवरसोल्ड है। Market is, Nifty bank is ready for bounce back, यानी कि एक लिटिल बिट भी बाउंस बैक देखने को मिलता है, आपको एक छोटा सा ट्रेड मिल जाएगा और आपको फिर कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप आराम से एग्जिट करके शांति से अपने टर्मिनल को क्लोज कर दीजिएगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि यहाँ पे थोड़ी नरमी देखने को मिल सकती है, क्योंकि हमारी करेंसी में स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। हमारी करेंसी में नहीं, हमारी करेंसी की अदर करेंसी के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है, पॉइंट थ्री जीरो की देखिएगा स्ट्रेंथ आपको देखने को मिल रही है। अगर ये स्ट्रेंथ रात तक बढ़ जाती है तो ये प्लस पॉइंट है, और अगर रात तक नहीं भी बढ़ती है तो ये कल जरूर बढ़ेगी, कल ये मॉर्निंग के टाइम पे जरूर बढ़ेगी। और जब ये बढ़ेगी तो उतना ही देखिएगा एक हिट चाहिए, एक पिकअप चाहिए BankNifty को रिबाउंड करने के लिए लिटिल बिट। तो वो एक शॉर्ट कवरिंग पे कल वर्क करना है, उसके बाद आपको वर्क करने की जरूरत नहीं है।
बैक टू बैक ट्रेड नहीं करने की ज़रूरत है। तो ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा सा नरमी आ सकती है आपके डॉलर इंडेक्स में। और आप देख रहे हो कि यहाँ पे आपने देखा था 83 का लेवल देखा था, वहाँ पे यहाँ से यहाँ पे आपको देखने को मिला था और फिर उसके बाद ये एक अच्छा स्ट्रेंथ बनी थी। तो वहाँ से भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा रीगेन करा है हमारे इंडियन करेंसी ने कंपैरेटिवली टू यूएसडी। तो ये चीज़ एक प्लस पॉइंट है कल के लिए। अनदर प्लस पॉइंट ये है कि चाहे आप टी नोट की बात करो यूएस की या फिर इंडिया के टेन ईयर बॉन्ड यील्ड की, तो थोड़ी नरमी आपको देखने को मिल रही है। टू ईयर में थोड़ी सी गर्मी है, बट यहाँ पे इस गर्मी को निगलेक्ट इसलिए कर दीजिए क्योंकि यहाँ पे यूएस का टेन ईयर बॉन्ड यील्ड या फिर अगर आप जितने भी यूरोप के टेन ईयर बॉन्ड यील्ड हैं उनमें आपको नरमी देखने को मिल रही है। और आपको पता है क्योंकि आज कोई वजह नहीं थी इतना मार्केट गिरने की और हमें नरमी भी देखने को मिल चुकी है और लगातार आपको पता है कि इतना ज़्यादा पैनिक का माहौल भी नहीं है और कल मंगलवार भी है, तो आपको पता है कि इतनी ज़्यादा वोलेटिलिटी भी नहीं रहती है, तो इसलिए एक शॉर्ट कवरिंग बन सकती है। मंडे को थोड़ा सा देखिएगा रिस्की रहता है क्योंकि वोलेटिलिटी रहती है, बुधवार को भी रहता है क्योंकि फिर Nifty फिर Nifty की एक्सपायरी रहती है, बृहस्पति को आप जानते ही हैं। लेकिन कुछ ऐसे दिन होते हैं जहां पे आपको ज़्यादा मूवमेंट तो नहीं मिलता, लेकिन अगर श्योर मूवमेंट एक जगह पे दिख रहा हो तो वहां पे आप ट्रेड कर सकते हो। तो ये प्लस पॉइंट है कल के लिए। अब मैं सबसे इंटरेस्टिंग प्लस पॉइंट की बात करता हूं कि मेटल इंडेक्स लगातार गिर रहा है, क्योंकि लगातार अगर आप देखेंगे तो मेटल में बिकवाली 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 देखने को मिल रही है पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन से। तो मेटल ने देखिएगा गोल्ड ने रिबाउंड करा है, सिल्वर ने रिबाउंड करा है, कॉपर ने रिबाउंड करा है और अच्छा रिबाउंड करा है। ये निचले स्तर से रिकवरी है, आप देखिएगा निचले स्तर से रिकवरी आई है, तो क्या फायदा होगा। आपको पता है BankNifty स्ट्रेंथ नहीं दे रहा है, कल रिलायंस स्ट्रेंथ दे सकता है क्योंकि आपको पता है क्रूड ऑयल यहाँ पे थोड़ा सा रीगेन कर रहा है, अपने मोमेंटम को रीगेन कर रहा है, तो रिलायंस की तरफ से एक मोमेंटम आ जाएगा, तो वो खुद में एक सेक्टर है। और Nifty मेटल जो बिल्कुल देखिएगा एक महीने से लगातार गिरावट पे ही चल रहा है और अपने एक मंथ के लो पे आपको देखने को मिल रहा है, तो ये ओवरसोल्ड कैटेगरी में है। और आज देखिएगा इसमें जो मेटल सेक्टर है, मेटल कमोडिटीज हैं, उनमें रीगेन देखने को मिल रहा है। तो कल मेटल एक ऐसा सेक्टर होगा जो थोड़ा सा स्ट्रेंथ शो करेगा। तो कल देखिएगा रिलायंस एक, एक थोड़ा सा आपको स्टेबिलिटी देगा Nifty को, देन आपको देखने को मिलेगा Nifty मेटल की तरफ से स्ट्रेंथ। तो उतना काफ़ी है हमें शॉर्ट कवरिंग के लिए, उतना काफ़ी है हमें शॉर्ट कवरिंग के लिए। और रही कसर पूरी करेगा आपका Nifty IT, क्योंकि टेक स्टॉक्स में नीचे के लेवल से काफ़ी बड़ा रिबाउंड देखने को मिला है डाउ सॉरी नैस्डैक में। तो यूएस में अगर आप देखेंगे टेक्नोलॉजी के जितने भी स्टॉक्स हैं उनमें इस समय काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है नीचे के लेवल से। आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे के लेवल से काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। तो अगर America के टेक स्टॉक्स में रिकवरी है तो हमारे Nifty IT जो कि सेकंड मेजर सेक्टर है, इतना बड़ा सेक्टर है जो आपको Nifty 50 को स्ट्रेंथ देता है, तो उसमें भी थोड़ा सा मोमेंटम जो बना है लास्ट में आज, वो थोड़ा सा फिर से बना रह सकता है। आज आप देखेंगे जो मोमेंटम बना था लास्ट में, वो मोमेंटम थोड़ा सा कीप ऑन गोइंग रह सकता है। तो कल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है Nifty 50 की और Nifty बैंक की। देखिएगा ओवरसोल्ड कैटेगरी नीचे की तरफ देखिएगा 17,760 का ही एक सपोर्ट रखेंगे। ऊपर का देखिएगा जो लेवल रहेगा वो रहेगा 17,920। इसके ऊपर जब सर्वाइव करेगा तभी आपको 17,975 के दर्शन हो सकते हैं। तो ये रहेंगे कल के लेवल Nifty 50 के। Nifty बैंक की बात करेंगे, एक ही सपोर्ट है चालीस पाँच सौ पचास कल के लिए। ऊपर की तरफ देखिएगा चालीस आठ सौ साठ का है रेजिस्टेंस और ये टूटता है तो चालीस नौ सौ साठ और फिर इकतालीस हज़ार, ये लेवल आपको याद रखने हैं। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.